Hello dear student, welcome back to our channel RK Centre. दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग एक मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न को क्लियर करने वाले हैं जो कि इस प्रकार से है। तो आज का प्रश्न हमारा होने वाला है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय क्या है। प्रश्न क्या है? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय क्या है, इसके उद्देश्यों का वर्णन करें। या तो फिर पूछ सकता था मैं आपको कि ICJ क्या है, क्या पूछेगा, ICJ क्या है और इसके उद्देश्यों का वर्णन करें। ठीक है, अब देखिए जब आपको क्वेश्चन पूछेगा ना कि ICJ क्या है या तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय क्या है, तो ICJ को ही दोस्तों हम लोग फुल फॉर्म में क्या कहते हैं, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय कहते हैं। क्या कहते हैं? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय कहते हैं, क्योंकि आई का मतलब होता है इंटरनेशनल, ठीक है, सी का मतलब होता है कोर्ट और जे का मतलब होता है जस्टिस, मीन्स कह सकते हैं इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस अर्थात अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय। ठीक है, अब बात यहाँ पे ये आती है कि आखिर बताइए कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय है क्या, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय है क्या। ठीक है, तो अंतर्राष्ट्रीय का मतलब समझते हैं विश्व स्तर पे, ठीक है, और न्यायालय का मतलब समझते हैं कोर्ट। ठीक है, कि विश्व स्तर पे जो कोर्ट है, ठीक है, जिसका मंजूरी सबसे अधिक माना जाता है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय। मीन्स वो जो फैसला कर देगा वो हंड्रेड परसेंट श्योर है तो श्योर है, ठीक है, उसके बाद कहीं कुछ फैसला करने की जरूरत ही नहीं है ना, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय। ठीक है, तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग समझते हैं कि आखिर अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय क्या है, है ना, इसकी स्थापना कब हुई, इसका अध्यक्ष कौन है, है ना, हर चीजों के बारे में हम लोग जानेंगे, इसके क्या-क्या उद्देश्य है, हर चीजों के बारे में हम लोग समझने का प्रयास करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग लिखेंगे इस प्रकार से कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, क्या लिखेंगे, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, और लिखेंगे कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय जिसको हम लोग ICJ कहते हैं, क्या कहते हैं, ICJ कहते हैं, और इसका फुल फॉर्म क्या होता है, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस होता है। ये संयुक्त राष्ट्र संघ का एक अंग है। कौन? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय जो है वो संयुक्त राष्ट्र संघ का क्या है, एक अंग है। ठीक है, जिसका स्थापना कब हुआ था, तो 1945 में। कब? 1945 में संयुक्त राष्ट्र चार्टर जब बना था तो उस समय इसका स्थापना हुआ था, लेकिन ये कार्य कब से करने लगा, 1946 से। अब यहाँ पे किसी के मन में सवाल उठेगा कि इसके एक्चुअल स्थापना कब हुआ, तो एक्चुअल इसका स्थापना हुआ था जून 1945 में, लेकिन ये काम करना जो शुरू किया था वो कब किया था, 1946 में। ठीक है, जब आप गूगल में सर्च करोगे तो सीधा आपको 1946 दे देगा, है ना, लेकिन इसका स्थापना 1945 में हुआ था, जून 1945 में संयुक्त राष्ट्र चार्टर के तहत। ठीक है, अब देखिए कहा गया है कि न्यायालय मतलब इसका मुख्यालय, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का जो मुख्यालय है वो कहाँ पे है, तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय जो है वो हेग में है। कहाँ पे? हेग में है, जो नीदरलैंड में स्थित है। ठीक है, पूछेगा अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ है तो आपको बता देना है नीदरलैंड में हेग में है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे कहा गया है कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के बारे में कुछ विशेष जानकारियां कि चलिए बताइए। ठीक है, यहाँ तक तो हम समझ गए कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय क्या है, लेकिन इसके बारे में कुछ विशेषता तो बताइए, इसकी क्या-क्या जानकारियां हैं, है ना, कि आखिर ये बनाया ही क्यों गया, तो कहा जाता है कि इसकी स्थापना जो है 1946 में किया गया। अब देखिए फिर आपके मन में सवाल उठेगा कि उन्नीस सौ छियालीस में इसका स्थापना हुआ, तो इसका एक्चुअल स्थापना जो हुआ था वो कब हुआ था? 1945, जून 1945 में, है ना। लेकिन इस काम करना चालू किया था कब? 1946 में। कहा जाता है कि इसका मुख्यालय जो है वो कहाँ पे है? नीदरलैंड के हेग में है। कहाँ पे? नीदरलैंड के हेग में है। और कहा जाता है कि इसको जो है ना विश्व न्यायालय या तो कोर्ट इंटरनेशनल डे जस्टिस भी कहा जाता है। किसको? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय को विश्व न्यायालय भी कहा जाता है। विश्व मतलब पूरा विश्व क्या न्यायालय है ना। उसके साथ साथ कोर्ट इंटरनेशनल डे जस्टिस भी इसको कहा जाता है। किसको? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय को। और इसमें कहा गया कि इसमें जो है ना टोटल 15 न्यायाधीश होते हैं। इसमें जो है टोटल 15 न्यायाधीश होते हैं, जिन्हें कौन चुनता है? तो संयुक्त राष्ट्र महासभा और सुरक्षा परिषद चुनती है। कौन कौन? संयुक्त राष्ट्र महासभा और सुरक्षा परिषद चुनती है। उसके बाद कहा गया कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के जो 15 न्यायाधीश होते हैं, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के जो 15 न्यायाधीश होते हैं उसको संयुक्त राष्ट्र महासभा सुरक्षा परिषद के लिए जो है ना उसके द्वारा जो है वो 9 वर्षों के लिए चुना जाता है। कितने वर्ष के लिए? 9 वर्ष के लिए। कोई पूछेगा कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के जो न्यायाधीश होते हैं उसको कितना वर्षों के लिए चुना जाता है? तो 9 सालों के लिए। कितने सालों के लिए? 9 सालों के लिए, ठीक है। आगे है कि न्यायालय की आधिकारिक भाषा जो है ना अंग्रेजी और फ्रेंच है। मीन्स न्यायालय में जो जिस भाषा में न्याय दिया जाता है या तो जो भाषा वहां चलता है वो कौन कौन सा? अंग्रेजी है और फ्रेंच है, ठीक है। और आगे कहा गया है कि न्यायालय के निर्णय अंतिम और बाध्यकारी होता है, ठीक है। मीन्स न्यायालय जो निर्णय ले लिया वो निर्णय जो है वो अंतिम रहेगा और बाध्यकारी की मानना है आपको तो मानना ही पड़ेगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे हम लोग जानेंगे अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय ICJ के मुख्य कार्य या तो उद्देश्य, ठीक है, कि आखिर अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय जो है उसके क्या-क्या मुख्य उद्देश्य है। लेकिन इसके पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि अगर आप लोग bbmku के स्टूडेंट हो और मेजर 8 हिस्ट्री की तैयारी करना चाहते हो तो मेजर 8 हिस्ट्री की पूरी तैयारी करवा दिया गया है। VVI question, मॉडल पेपर, उसके साथ साथ सारे लॉन्ग क्वेश्चन भी करवा दिए गए हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया, वहां से आकर के आप लोग फुल्ली तैयारी कर सकते हो, ठीक है। और WhatsApp Group और Teligram Group में भी ज्वाइन हो सकते हो, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही दिया गया है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय जो है बताइए उसके मुख्य उद्देश्य क्या क्या है, है ना। तो कहा गया है कि राष्ट्रों के बीच कानूनी विवादों को सुलझाना, कोई भी राष्ट्र अगर आपस में लड़-, लड़ाई कर रहा है, ठीक है, तो उसके बीच में विवादों को सुलझाना ये किसका कार्य होता है? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का, ठीक है। ये पहला हो गया। दूसरा कह रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय कानून के मुताबिक संयुक्त राष्ट्र के अंगों और विशेष एजेंसियों के कानूनी सवालों का जवाब देना, ठीक है। मीन्स अंतर्राष्ट्रीय कानून के मुताबिक संयुक्त राष्ट्र संघ के जितने भी अंग हैं, है ना, और उसके जितने भी एजेंसी हैं उसके कानूनी सवालों में जवाब देता है, ठीक है। कानून कैसा है कैसा नहीं है, हर चीज़ों को ये संभालता है। कौन? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, ठीक है। फिर कहा गया है कि संयुक्त राष्ट्र संघ के लिए सलाहकार और फैसले जारी करता है। ये क्या करता है? संयुक्त राष्ट्र संघ के लिए जो है, संयुक्त राष्ट्र संघ के जो संगठन है उसके लिए क्या करता है? ये सलाहकार में सलाह देता है उसको, ठीक है, और उसके लिए फैसला जारी करता है। कौन? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय।
फिर कहा गया कि अंतर्राष्ट्रीय कानूनों का मुख्य स्रोत होना, ये क्या करता है? अंतर्राष्ट्रीय जितने भी कानून हैं सबका ये मुख्य स्रोत होता है। कौन? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, ठीक है। आगे है कि राष्ट्रों के बीच समान विवादों को निपटारा करता है। ये क्या करता है? राष्ट्र के बीच जो भी विवाद होता है, ठीक है, जो लड़ाई झगड़ा होता है उसको ये निपटाता है, ठीक है। कौन? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय। और लास्ट कहा गया कि अंतर्राष्ट्रीय कानूनी मुद्दों पर सलाह, सलाहकार राय देता है, ठीक है, कि अंतर्राष्ट्र के जितने भी कानूनी मुद्दे हैं, विश्व स्तर पर जितने भी कोई मुद्दा आता है, कोई बात आता है, कोई विवाद आता है, तो मुद्दों पे क्या करता है? ये सलाह देता है, ठीक है। तो यही है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय। तो उम्मीद कर दोस्तों कि ये समझ गए होंगे कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय क्या है। और इससे रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन होंगे तो मुझे पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।